हलो सलाम नमस्ते साथ स्क्राइब दोस्तों मैं हूँ निते सिंग आप देख रहे हैं टेक्निकल नाविगेटर यूट्यूब चैनल और आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आज के एक और फ्रेश वीडियो में जो की Android Penetration Testing Series का एक पार्ट है दोस्तों ये वीडियो जब्सक्तिने से पहले आपको मेरी लास्ट वीडियो जरुर सब्सक्राइब आप अब तक नहीं देखा तो अगर आप ने देख लिए तो आप Good To Go है आप इस वीडियो में आगे बढ़ सकते हैं अगर जिन्हों हमने देखा था कि एक android browser के अंदर में intercept कैसे कर सकते हम इसके request को जैसी हम intercept on करेंगे यहाँ पर यहाँ से reload करते हैं तो यहाँ पर यह intercept होके आ जाएगा आप देख सकते मैं इसको forward करता हूं मैं इसको forward कर देता हूं यहाँ पर आप सकते host google.com आ चुका है यानि कि इस virtual android device के browser से सारे request यहाँ पर intercept हो रहे हैं आपके बाप suit के अंदर में कैसे करना यह सब मैंने लाग वीडियो में बताया हुआ था अब हमारा जो motive है हमारा जो goal है वो है android app के request को capture करना ठीक है अब यह कैसे होगा इसके लिए आपको इस phone को root करना पड़ेगा ठीक है रही बात उसके बाद आपको इसके SSL bypassing करनी पड़ेगी जिसके आप SSL unpinning भी बोल सकते हैं जिसके बाद आप इसके apps को android apps को क्या कर सकते हैं आप intercept कर सकते हैं विदाउट उसके app ये काम नहीं कर सकते अब मैंने जो custom phone ready किया था जैनी motion में जो कि आपके सामने ये पड़ा हुआ है custom phone इसमें already ये rooted है यहां आप देख सकते है super user app डला हुआ already rooted ही मिलेगा आप भी करेंगे तो आपको मिलेगा बट बहुत सारे custom phones या भी बहुत सारे आप जब models select करेंगे उसमें वो आपको rooted नहीं मिलेगा तो आपको root करना है अब ये सब करने के लिए आपको क्या-क्या चीजों की ज़रत पड़ेगी मैं आपको पहले वह बता देता हूँ सबसे पहले आपको ज़रत पड़ेगी ssl unpinning apk file की उसके बाद super seo जो flashable zip है super seo की उसकी ज़रत पड़ेगी तीसरी exposed installer app होती है उसकी ज़रत पड़ेगी चौथा exposed framework होता है sdk framework उसकी ज़रत पड़ेगी अब ये सब कैसे आप कहा से ले पाएंगे मैं आपको सारे links description में दे दूँगा और यहाँ पर आपको screen पर भी दिखा देता हूँ तो ssl unpinning app आपको इस github page पर मिल जाएगा ac-pm वाले पर यहाँ जब आप नीची आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको इसको डाउनलोड कर सकते हैं सिंपले आप इस पर क्लिक कर दीजे और यहाँ डाउनलोड को option आ जाएगा आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दूसरी file जो है आपकी exposed installer और framework अब यह कहां से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा इस xdui developer page पे आपको यहाँ आना है यहां से आपको एक link मिलेगा exposed framework का आपको इसको new tab में open करना है यहाँ आपको framework मिल जाएगा और exposed installer apk आपको यहाँ पर ही नीचे की तरफ .apk file मिल जाए framework के लिए अब कौन सा SDK करना है यह मैं आपको बता देता हूँ आपका custom phone जिस API version का होगा आपको SDK भी उसी version का डाउनलोड करना है यह आपके लिए better होगा मेरा API वहाँ पे जो था वो 24 था तो मैं SDK 24 वाली डाउनलोड करूँगा अब 24 में आपको आपके Android के लिए 86 वाला करन है डाउनलोड उसके बाद आपको तो लेटेस वर्जन होगी जिफ फाइल वाली उसको डाउनलोड कर लेनी है यह वाली SD के 2486.jip यह डाउनलोड कर लेनी है देखा आपने यहाँ पर मेरा और यहाँ पर डाउनलोड इट पड़ा है सेम फाइल उसके बाद गाईज नेक्स गुगल सकते हैं आपको यह साइड अपन हो जाएगी यहाँ पर आके आपको यह वाले जेकन करने आपको डाउनलोड करने कि कि इसफाइड करने है 시간 तो हुआ है यह डेomorph करने कणे और यहाँ वाली piston है जोकी स्लाइज हो जाए है तो यह आपको तक पढ़ीगी अगर आपका फोन रूटेड नहीं है तो रूटेड है तो आप गुट्टू को हैं आगे बढ़ने के लिए अब यह सारी फाइल्स हो गए अब हम आगे बढ़ेंगे अब आपको सबसे पहले क्या करना है पहले आपको रूट करके चेक करना है कि आपका फोन चोड़ेंगे जैसे चोड़ेंगे यह क्या होगा इसको फ्लेश कर देगा और आपके फोन को रूट कर देगा चलिए अब इसके बाद आपको इंस्टाल करना है exposed installer, exposed installer आपको एक exposed installer AP के जो है, पहले आपको इसको install करना है, इसको install के लिए क्या करना है, इसको drag करना है simply, आपके phone में ले जाके छोड़ देना है, ठीक है, अब ये file transfer सुरू कर रहा है, exposed installer ये कर दिया इसने, इन समके ये आपको कुछ देगा warning आपको okay कर देना है, अब यहाँ पर यह बोल रहा है, exposed framework is not installed, यहाँ तो ठीक है, हम exposed framework कर लेते हैं, यह रहा हमारा exposed framework, इसको लाके हम यहाँ पर drag and drop कर देते हैं, अब यह देखो यहाँ पर क्या लिख रहा है, exposed gif file seems to a flashable archive, do you want to flash, yes, हम इससे flash करना चाहते हैं, तो यहाँ पर यह flashing सुरू कर गई, यह यहाँ पर यह देखिए, has been flashed successfully, आप इसको okay कर दीजे, तो guys हमने phone को reboot कर दिया है, अब हम चेक करेंगे वापस से हमारा exposed framework installed है, या नहीं है, हुआ है, या नहीं हुआ है, इसके लिए आपको इसको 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 किया, ठीक है, हमारा exposed framework install हो चुका है, अब हम install करना है SSL unpinning APK को, अब हमें इसे इसको back करके यहाँ पर drop कर देना है, SSL unpinning app जो है, वो install हो जाएगा, क्योंकि यह एक exposed module है, तो SSL unpinning को आपको exposed module में जाके आपको activate करना पड़ेगा, अब आप इसको notification panel को नीचे कीजे, exposed module म चलिए, यहाँ पर आप इसको tick mark कीजे, यह देखिए, exposed module is updated और इसके बाद आपका जो है काम लगबग हो चुका है, अब exposed module को जैसे आपने start किया, उसके बाद आपको phone को एक बार वापस से reboot करना पड़ेगा, उसके बाद ही यह walk करेगा, तो हम phone को वापस से एक बार reboot करके फटाक से इस screen पे आते है, so guys, phone को हमने reboot कर लिया हमारे virtual android device को, and अब हमारा जो exposed installer का जो module है, जिसको हमने SSL unpinning, जिसको हमने install किया है, वो active है, and अब आप किसी भी android app के traffic को बबब सूट में capture कर सकते है, अब guys, यह कैसे होगा, मैं आपको बब सूट ओपन करके, यहाँ पर मै अब हम कोईसा भी एक app को download करेंगे, आप कोईसा भी app कर सकते हो, मैं naika करूंगा यहाँ पर, and naika को हम पहले install कर लेते हैं, and उसके बाद क्या करना है, मैं आपको दिखाता हूँ, एक एक process को ध्यान से देखिएगा, follow up कीजिएगा, तो आपके लिए काफी आसान हो जाएगा अगर आप skip करेंगे बीच में, तो आपके लिए काफी complex हो जाएगा, and आपको maybe समझ में ना है, तो हम पहले naika को install कर लेते हैं, उसके बाद हम फिर आगे बढ़ते, तो यहाँ पर download नहीं हो रहा, actually हमने proxy setup किया हुआ था, आपको याद होगा, तो मैंने यहाँ पर proxy setup किया तो आपको पहले उस proxy को remove करना पड़ेगा, हम इसको modify करके, यहाँ पर proxy manual से, यहाँ पर आप none कर सकते हैं, और इसको आप save कर सकते हैं, अब वापस से आप Google Play Store पे जाए, और वापस से अब इसको install करने की कोशिस कीज़े, download करने का, तो यह होगा, क्योंकि हमने proxy setup किया था, तो हम पहले इसको download कर लेते हैं, install कर लेते हैं, उसका फिर से वापस से हम proxy set कर देंगे, क्योंकि हमारा काम यहाँ पर हो जाएगा, अब देखिए, यह install हो रहा है, बिल्कुल, ओके, install आपको कर लेना है, इस नायका app को, अब हम इसको एक बार open भी कर लेते हैं, यहाँ पे, चलिए, हम इसको एक बार one time open करते हैं, let's see, ओके, यह open हो रहा है, यह open हो चुका है, यहाँ पे, हमें sign in, sign up करना है, तो हम फिलाल कुछ भी नहीं करेंगे, हम इसको skip कर देते हैं, टाकि हमारा main app, जो है, हमारे सामने आ जाए, यह दिकि हमारा app अराम से काम कर रहा है, सब मोडिफाई कर देता हूँ, ओके, मोडिफाई करके, प्रॉक्सी में हम manual करते हैं, और हमारी जो system की IP है, मैं वो डाल देता हूँ, मेरी IP फिलाल 192.168.0.105 है, hopefully, यही होनी चाहिए, 8080, ओके, मैं एक बाच चेक कर देता हूँ, risk क्यों ले रहा है, तो IP config, यह रहा, IP चलो, 105 है, बहुत अच्छी बात है, 105 आगई, 8080 हमने जो इसमें setup किया था, options में, यह देखो, 105 के लिए 8080 के लिए किया हुआ था, तो यह बढ़िया बात है, यहाँ पे हम इसको save कर लेते है, proxy configured successfully, ठीक है, अब इस नायका को, आपको capture करना है, and guys, अब देखो, क्या होगा, क्या, आप इस नायका app को open करो, okay, हमने open कर लिया, यहाँ बोला, internet is down, try again, अब इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले, यहाँ पर मैं इसको minimize कर देता हूँ, ठीक है, इस app को SSL unpinning के through, इसके SSL bypassing करनी पड़ेगी आपको, जो penetration testing में, किसी app को test करने के लिए उसके security testing में important है, अब आपको SSL unpinning open करना है, यहाँ पर, SSL नायका app है, नायका आप पर करना चाहते है, आप इस पर double click कर दीजिए, bypass apply to नायका, ठीक है, यह हो गया, यह SSL unpin हो चुका है, background से मैं सारी जो भी चीज़े हैं, इसको remove कर देता हूँ, अ हमने proxy set किया, still, क्योंकि हमने SSL bypass कर दिया है, SSL unpinning कर दी है, अब यह app एकदम से ready है, intercept होने के लिए, अब दोस्तों कैसे intercept होने के लिए, कैसे ready है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ यह my account और यह सब आ रहा है, अब मैं intercept on करता हूँ, यहाँ बबशुट के अंदर में, अब हम देखते हैं, intercept हो रहा है यहाँ चलते हैं, और यहाँ चलते हैं पहले my account पर, my account पर click किया, यह, बिल्कुल, यह देखिए हमारा, यह देखिए आप देख सकते हैं आपे, application, content type क्या रहा है, application आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर आप इसको forward क करेंगे, okay, मैं इसको again forward करता हूं, forward करता हूं, again यह हमारे नायका का ही है, and अब इस पर अगर आप कुछ करते हैं, sign in होगर है या कुछ भी, तो मैं आप फिलाल अभी cancel कर देता हूं, यह देखिए आप, यह आपको दिख रहा है, android 7.0, custom build, यह सब आपके details आगे, यानि हमा settings फोगरा में चलते हैं, इस पर चलते हैं, offers पर चलते हैं, offers पर, ओके, यह web page, not available आरा है, back करते हैं, कोई से बी product page हम इसको open करके try करते हैं, हम ने यहाँ पर product page open किया, यह रहा हमारा product आ गया, intercept on करते हैं, and यहाँ पर हम इस पर click करते हैं, यह देखिए, यह start हो गया, यह य यहां पर आपका नायका.com आ चुका है यहां पर प्रॉक्सी कैप्चर सुरी यहां पर आपका ट्राफिक का कैप्चर हो चुका है एंडवर्ड एप का है और सब कुछ अगे प्रॉक्सी कहा है यहां पर आपका ट्राफिक्व करते हैं इसको खुछ नायका का प्रॉक्ट हैका है तो यह सारए आप कर सकते हैं अब android apk को app को भी आप intercept कर सकते हैं यह मेरा मकसद सा आपको इस वीडियो को थुरूप बताने का यह complete होता है android penetration testing के setup process का वीडियो ठीक है पूरा last वीडियो और यह मिला के आपका पूरा complete हो गया अब आपको इसे भी app पे testing कर सकते हैं वो सारे vulnerabilities mobile application की vulnerability जो OS पर top 10 mobile application vulnerabilities listed हैं आप उनको पर सकते हैं या फिर मेरे upcoming video जो इस series के होंगे उनको भी देखना मत भूलिएगा उनमें सारे vulnerabilities को मैं एक एक करके आपके सामने ले के आऊँगा आपको बताऊंगा आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप कर सकते हैं ऐसी testing और कैसे आप android app developers को या फिर उसके owner को रिपोर्ट करके bounty अगर अंट कर सकते हैं या फिर आप reward ले सकते हैं hall of fame में जा सकते हैं या आपके उपर एक किस टाइप के bugs आप फाइंड करते हैं जैसे web application में bugs find किये जाते हैं same process लगभग आपको android app में भी मिलेगा असमें भी आप API testing कर सकते हैं आप डिरेक्टरी brute forcing के लिए भी कर सकते हैं endpoints खोड सकते हैं there are many things you can do from this so guys wait for my next videos and I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना एम करते हैं इस वीडियो पे 700 लाइक्स का इस वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के बीच WhatsApp, Telegram, Facebook जैसे social platforms पे ताकि यह maximum logo तक पहुँचे मेरे चैनल की भी थोरी promotion हो और वो सिर्फ आप कर सकते हो मुझे पता है दूसरा कोई करेगा भी नहीं अना ही मैं किसी और से उमीद करता हूं सिर्फ अपने सब्सक्राइबर से ही उमीद कर सकता हूं and guys मिलते हैं next video में till then bye bye take care